Welcome student, इस वीडियो में हम जानेंगे Entamoeba Histolytica के बारे में, जो कि एक parasite है और इसकी जो फाइलम है वो Protozoa है। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं बिना कोई डिस्टर्बेंस के। तो सबसे पहले देखिए, Entamoeba Histolytica जो है वो डिस्ट्रीब्यूट होती है वर्ल्ड वाइड, यानी वर्ल्ड वाइड डिस्ट्रीब्यूट होती है, बट कॉमनली डिस्ट्रीब्यूट होती है ट्रॉपिकल और सब ट्रॉपिकल कंट्रीज़ में। ट्रॉपिकल और सब ट्रॉपिकल कंट्रीज़ में कॉमनली होती है, वर्ल्ड फैली हुई होती है। और ये जो है ह्यूमंस के अंदर जो है लार्ज इंटेस्टाइन के अंदर रहती है, ह्यूमंस के अंदर लार्ज इंटेस्टाइन के अंदर रहती है। अब हम इसके क्लासिफिकेशन देखते हैं। तो सबसे पहला जो है फाइलम जो है इसका Protozoa होता है, क्लास जो है इसकी राइजोपोडा होती है, और ऑर्डर जो है इसका अमीबा होता है, और जीनस जो है वो एंटामीबा होता है, और स्पीसीज इसकी हिस्टोलाइटिका होती है। ठीक है, ये इसका क्लासिफिकेशन हो चुका है। अब हम इसकी Morphology के बारे में जानते हैं। तो ही हिस्टोलाइटिका जो है वो तीन फॉर्म में पाया जाता है। सबसे पहला है इसके अंदर ट्रोफोजोइट, दूसरा है प्रीसिस्टिक स्टेज और तीसरा है सिस्ट। ठीक है, तो सबसे पहले हम पढ़ते हैं ट्रोफोजोइट के बारे में। तो ट्रोफोजोइट का पहले डायग्राम देखते हैं, उसके बाद हम इसकी थ्योरी समझेंगे। तो सबसे पहले देखिए, ट्रोफोजोइट जो है वो दो साइटोप्लाज्म से मिलकर बना होता है। तो सबसे पहला जो है वो एक आउटर साइटोप्लाज्म होता है जिसको बोलते हैं एक्टोप्लाज्म, जो कि क्लियर होता है। ठीक है, और नेक्स्ट अंदर वाला होता है इसके अंदर ग्रेनुलर एंडोप्लाज्म। ठीक है, और इसके अंदर एक न्यूक्लियस प्रेजेंट होता है जिसके अंदर एक central point dot like structure present होती है न्यूक्लियस के अंदर, जिसको बोलते हैं कैरियोसोम। और इसके साइड में पाया जाता है क्रोमेटिड ग्रेन्यूल्स, चार क्रोमेटिड ग्रेन्यूल्स पाए जाते हैं एक न्यूक्लियस के अंदर। ठीक है, और इसके बाहर की तरफ यानी एक्टोप्लाज्म की तरफ एक सूडोपोडिया प्रेजेंट पाई जाती है, यानी फिंगर लाइक प्रोजेक्शन पाई जाती है, इसको बोलते हैं सूडोपोडिया। ठीक है, अब हम इसकी थ्योरी जानते हैं। तो इसका साइज जो है, इसका डायमीटर जो है वो अट्ठारह से चालीस माइक्रोमीटर का होता है, और इसका साइटोप्लाज्म जो है वो दो पोर्शन में डिवाइड होता है। सबसे पहला है क्लियर आउटर एक्टोप्लाज्म और दूसरा है इनर ग्रेनुलर एंडोप्लाज्म। ठीक है, नेक्स्ट है ट्रोफोजोइट जो है वो मोटाइल होते हैं किसके द्वारा, फिंगर लाइक प्रोजेक्शन के द्वारा, जिसको एक्टोप्लाज्म के फिंगर लाइक प्रोजेक्शन के द्वारा मोटाइल होता है, जिसको बोलते हैं हम सूडोपोडिया या फिर सूडोपोडियम भी बोल सकते हैं। नेक्स्ट न्यूक्लियस जो है इसका स्पेरिकल शेप का होता है और चार से छः माइक्रोमीटर्स का डायमीटर होता है, और इसके बीच में जो है वो small dot like structure present होती है जिसको कैरियोसोम बोलते हैं, जो कि सेंट्रल पोजीशन में प्रेजेंट होती है। और नेक्स्ट है इसके अंदर प्री सिस्टिक स्टेज। ठीक है, यानी नेक्स्ट फॉर्म है इसकी हिस्टोलाइटिका एंटामीबा जो है, Entamoeba Histolytica जो है इसकी सेकंड फॉर्म है प्री सिस्टिक स्टेज, जो कि इसका डायग्राम देखते हैं। सबसे पहले देखिए इसके अंदर ये जो है वो इसके अंदर एक ब्लंट सूडोपोडिया प्रेजेंट होता है और बीच में जो है वो ग्रेनुलर साइटोप्लाज्म प्रेजेंट होता है और बीच में न्यूक्लियस प्रेजेंट होता है, जो कि ट्रोफोजोइट के सेम होता है बिल्कुल। ठीक है, अब हम इसके साइज़ के बारे में जानते हैं। तो इसका डायमीटर जो है वो दस से बीस माइक्रोमीटर डायमीटर होता है। और नेक्स्ट है इट इज़ राउंड, यानी राउंड राउंड होता है और ओवल होता है, जिसके पास साथ में एक ब्लंट सूडोपोडिया प्रेजेंट होता है, जिसको हम सूडोपोडियम भी बोल सकते हैं। नेक्स्ट है न्यूक्लियस जो है उसका ट्रोफोजोइट की तरह बिल्कुल सेम होता है। ठीक है, और नेक्स्ट हम थर्ड फॉर्म की बात करते हैं सिस्ट के बारे में। तो सिस्ट जो है वो राउंड होता है और उसका जो डायमीटर होता है वो दस से पंद्रह माइक्रोमीटर का होता है। और सिस्ट जो है, सिस्ट के आसपास जो है हाईली रिफ्रेक्टाइल मेम्ब्रेन प्रेजेंट होती है जिसको बोलते हैं सिस्ट वॉल, ठीक है। मतलब सिस्ट के पास में हाईली रिफ्रेक्टाइल मेम्ब्रेन प्रेजेंट होती है जिसको बोलते हैं सिस्ट वॉल। और न्यूक्लियस जो है वो इसका भी ट्रोफोजोइट की तरह सेम होता है। नेक्स्ट हम जानते हैं सिस्ट जो है वो फाउंड होती है तीन तीन फॉर्म में, यानी अब सिस्ट भी जो है वो तीन फॉर्म में प्रेजेंट होगी, यूनिन्यूक्लिएटेड सिस्ट, बाइन्यूक्लिएटेड सिस्ट और क्वाड्रीन्यूक्लिएटेड सिस्ट। देखिए नाम से पता लग रहा है यूनिन्यूक्लिएटेड मतलब इसके अंदर एक न्यूक्लियस प्रेजेंट होगा, बाइन्यूक्लिएटेड मतलब इसके अंदर दो न्यूक्लियस प्रेजेंट होंगे और क्वाड्रीन्यूक्लिएटेड मतलब इसके अंदर चार न्यूक्लियस प्रेजेंट होंगे। देखिए नेक्स्ट देखते हैं मैच्योर सिस्ट जो है वो होती है क्वाड्रीन्यूक्लिएटेड सिस्ट, यानी क्वाड्रीन्यूक्लिएटेड स्पेरिकल सिस्ट जो है वही मैच्योर सिस्ट होती है जो कि इन्फेक्शन करती है, but soon divided by binary fusion, और ये बाइनरी फ्यूजन के द्वारा दो में डिवाइड होती है, यानी कि दो में डिवाइड होती है और दो से चार न्यूक्लियस बना लेती है, ठीक है। नेक्स्ट है यूनिन्यूक्लिएटेड और बाइन्यूक्लिएटेड जो है उसके अंदर ग्लाइकोजन मास होता है और एक से चार क्रोमेटिड बार प्रेजेंट होती है, यानी क्रोमेटिड बार रिफ्रेक्टाइल बार भी कहते हैं इसे, ठीक है। और नेक्स्ट है ग्लाइकोजन मास जो है वो स्टेन होता है, ब्राउन स्टेन होता है किसके द्वारा, आयोडीन प्रिपरेशन के द्वारा, यानी कि जब स्टूल एग्जामिनेशन में आयोडीन प्रिपरेशन करते हैं तो उसके द्वारा जो है ग्लाइकोजन मास जो है वो ब्राउन कलर का स्टेन हो जाता है, जो कि हमारे को ब्राउन कलर में दिखता है। नेक्स्ट है क्रोमेटिड बार जो है वो आयोडीन प्रिपरेशन के द्वारा स्टेन नहीं होता है, ठीक है, स्टेन नहीं होता है, जो कि बट जो है ये जो है रिफ्रेक्टाइल बार की तरह शो होता है किसके अंदर, नॉर्मल सलाइन के अंदर। यानी कि इस लाइन का मतलब ये है कि क्रोमेटिड बार जो है वो आयोडीन प्रिपरेशन के द्वारा तो स्टेन नहीं होता है, बट ये नॉर्मल सलाइन के अंदर जब अपन प्रिपेयर करेंगे इसको तो जो क्रोमेटिड बार है वो रिफ्रेक्टाइल बार की तरह शो होगा, ठीक है। नेक्स्ट हम जानते हैं इसकी स्ट्रक्चर के बारे में तीनों की। तो सबसे पहले देखिए यूनिट यूनिन्यूक्लिएटेड जो सिस्ट है उसके अंदर एक न्यूक्लियस प्रेजेंट होता है, ठीक है। ये देखिए एक न्यूक्लियस प्रेजेंट है और दो क्रोमेटिड बार प्रेजेंट है और एक ग्लाइकोजन मास प्रेजेंट है, ठीक है। और इसका साइटोप्लाज्म जो है वो ग्रेनुलर होता है। नेक्स्ट है बाइन्यूक्लिएटेड सिस्ट। बाइन्यूक्लिएटेड सिस्ट में दो न्यूक्लियस प्रेजेंट होंगे और दो से चार क्रोमेटिड बार प्रेजेंट होंगे और एक ग्लाइकोजन मास प्रेजेंट होगा और इसका साइटोप्लाज्म में ग्रेनुलर होगा। नेक्स्ट हम बात करते हैं क्वाड्रीन्यूक्लिएटेड के डायग्राम के बारे में। तो क्वाड्रीन्यूक्लिएटेड में जो है वो चार न्यूक्लियस प्रेजेंट होंगे ट्रोफोजोइट की जैसे बिल्कुल, ठीक है। और इसका जो ग्रेनुलर साइटोप्लाज्म है वो भी इसके अंदर प्रेजेंट होगा, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करते हैं lifecycle के बारे में, यानी कि हम ई हिस्टोलाइटिका के lifecycle के बात बारे में बात करेंगे। तो ई हिस्टोलाइटिका जो है वो अपनी लाइफ एक ही होस्ट के अंदर व्यतीत कर देता है पूरा, और इसकी इन्फेक्टिव फॉर्म होती है क्वाड्रीन्यूक्लिएटेड सिस्ट, यानी कि क्वाड्रीन्यूक्लिएटेड सिस्ट जो है वो इसकी इन्फेक्टिव फॉर्म है और मैच्योर फॉर्म भी है, ठीक है। यानी कि अब lifecycle कैसे स्टार्ट होती है, यानी कि जब कोई भी ह्यूमन जब भी इन्फेक्टेड यानी कंटामिनेटेड फूड या फिर वाटर जो कि सिस्ट के साथ मिला हुआ है उसको एक्वायर करेगा, उसको इंजेस्ट करेगा, इंजेक्शन करेगा उसका, तो उसके अंदर ह्यूमंस के अंदर जो है इन्फेक्शन हो जाएगा। तो इन्फेक्शन होने के बाद में क्या होगा, जो सिस्ट जो है वो सिक्कम और लोअर पार्ट ऑफ इलियम में पहुंच जाएगी, यानी लार्ज इंटेस्टाइन के अंदर पहुंच जाएगी। पहुंचने के बाद इसके अंदर एक्सिस्टेशन होगा। एक्सिस्टेशन का मतलब क्या होता है? एक्सिस्टेशन का मतलब होता है कि जो ईच सिस्ट है वो लिबरेट होएगी, यानी कि बाहर निकलेगी, है ना, सिंगल अमीबा के अंदर, ठीक है, जिसके अंदर जो है फोर न्यूक्लियस प्रेजेंट होंगे, जिसको बोलेंगे टेट्रा न्यूक्लिएटेड अमीबा, ठीक है, tetra amoeba, tetra nucleated amoeba बोलेंगे। और उसके बाद टेट्रा न्यूक्लिएटेड अमीबा जो है वो बाद में प्रोड्यूस करेंगे, इवेंचुअली प्रोड्यूस करेंगे बाइनरी फिजन के द्वारा एट मेटासिस्टिक ट्रोफोजोइड, यानी कि टेट्रा न्यूक्लिएटेड अमीबा जो है वो बाद में बाइनरी फिजन के द्वारा आठ मेटासिस्टिक ट्रोफोजोइड बना लेंगे, ठीक है। उसके बाद जो ये जो है मेटासिस्टिक ट्रोफोजोइड जो है वो लोड हो जाएंगे, यानी अटैच हो जाएंगे किसके अंदर, लार्ज इंटेस्टाइन के सब म्यूकस टिश्यू के अंदर लोड हो जाएंगे, मतलब अटैच हो जाएंगे। अटैच होने के बाद क्या करेंगे, ये ग्रो करेंगे और मल्टीप्लाई करेंगे बाइनरी फिजन के द्वारा, यानी कि जो जाके लोड हुए हैं मेटासिस्टिक ट्रोफोजोइड जो है वो जाके सब म्यूकस टिश्यू के अंदर जो लोड हुए हैं वो ग्रोथ करेंगे, वो मल्टीप्लाई करेंगे बाइनरी फिजन के द्वारा। उसके बाद इनकी ग्रोथ के दौरान, इनकी ग्रोथ के दौरान जो है वो ही हिस्टोलाइटिका जो है वो सीक्रेट करेगा प्रोटियोलाइटिक एंजाइम, यानी कि जब ये लार्ज इंटेस्टाइन के अंदर लोड हो जाएंगे उसके बाद अपनी ग्रोथ करेंगे तो ही हिस्टोलाइटिका जो है वो प्रोटियोलाइटिक एंजाइम सीक्रेट करेगा, जो कि डिस्ट्रक्शन करेगा और नेक्रोसिस करेगा टिश्यू का, मतलब टिश्यू को तोड़ देगा और क्या नाम से ब्लड निकलने लगेगा, ठीक है। और उसके पास में जब डिस्ट्रक्शन होगा टिश्यू का तो ये फ्लास्क शेप अल्सर बना लेंगे, ठीक है, फ्लास्क शेप अल्सर बना लेंगे। उसके बाद कई सारे ट्रोफोजोइड जो है वो एक्सक्रीट हो जाएंगे ब्लड के साथ में, म्यूकस के साथ में, फीसिस के अंदर, मतलब स्टूल के अंदर जो है वो ट्रोफो कई सारे ट्रोफोजोइड ब्लड के साथ में और म्यूकस के साथ में स्टूल के साथ बाहर आने लग जाएंगे और इस कंडीशन को बोलेंगे एमॉइड डिसेंट्री, यानी कि एक डिजीज़ का नाम है। नेक्स्ट है कि कई बार जो है वो ट्रोफोजोइड पोर्टल वेन के अंदर एंटर कर जाते हैं, जो कि लीवर तक पहुंच जाते हैं, ठीक है। और लीवर तक पहुंचने के बाद में ये मल्टीप्लाई करते हैं, यानी ये ग्रोथ होते हैं और मल्टीप्लाई करेंगे, अपनी जो तादाद है अपनी पॉपुलेशन बढ़ाएंगे। उसके बाद इस कंडीशन को बोलेंगे एमोबिक हेपेटाइटिस, ठीक है, ये डिजीज़ है। नेक्स्ट इसके बाद क्या होगा, इसके बाद होगा एन एनसिस्टेशन। एनसिस्टेशन का मतलब होता है कि जब हमारे शरीर का टॉलरेंस बढ़ जाता है, यानी कि जब किसी होस्ट का होस्ट का टॉलरेंस बढ़ जाता है, उसकी इम्यूनिटी एक तरीके से बढ़ जाती है, तो उसके बाद जो है वो शरीर हील होने लग जाता है और ये जो ट्रोफोजोइड जो है वो कन्वर्ट हो जाते हैं प्रीसिस्ट के अंदर, ठीक है। जब बॉडी का टॉलरेंस बढ़ेगा तो ट्रोफोजोइड जो है वो प्रीसिस्ट के अंदर कन्वर्ट हो जाएंगे और प्रीसिस्ट जो है वो बाद में कन्वर्ट हो जाएंगे यूनिन्यूक्लिएटेड के अंदर, और यूनिन्यूक्लिएटेड जो है वो बायोन्यूक्लिएटेड के अंदर कन्वर्ट हो जाएंगे। उसके बाद बायोन्यूक्लिएटेड जो है वो क्वाड्रीन्यूक्लिएटेड सिस्ट के अंदर वापस कन्वर्ट हो जाएंगे, जो कि इन्फेक्टिव फॉर्म है। देखिए इसको न, हम फ्लो चार्ट के थ्रू समझते हैं लाइफ साइकिल को सबसे ईजी वे में। तो देखिए सबसे पहले जो है वो क्वाड्री न्यूक्लिएटेड सिस्ट जो है वो लार्ज इंटेस्टाइन के अंदर पहुंच जाएगा। लार्ज इंटेस्टाइन के अंदर पहुंचने के बाद में ये एक्ससिस्टेशन करेगा, यानी कि अमीबा बाहर आ जाएगा जिसके अंदर चार न्यूक्लियस प्रेजेंट होंगे। उसके बाद ये जो टेट्रा न्यूक्लिएटेड अमीबा जो है वो बाइनरी फिजन के द्वारा आठ मेटासिस्टिक ट्रोफोजॉइट बना लेगा, जो कि लार्ज इंटेस्टाइन के अंदर लोड हो जाएंगे, सब म्यूकस टिश्यू के अंदर लोड हो जाएंगे। उसके बाद ये प्रोटियोलाइटिक एंजाइम सीक्रेट करेंगे जो कि उसके आसपास के लेयर को, टिश्यू को डैमेज करेगा। डैमेज करने के बाद में ब्लड भी सीक्रेट होगा और इसके बाद जो है वो जो होस्ट है उसका जो बॉडी का टॉलरेंस है वो बढ़ जाएगा। उसका टॉलरेंस बढ़ने के बाद में जो है वो मेटासिस्टिक ट्रोफोजॉइट जो है वो प्रीसिस्ट के अंदर कन्वर्ट हो जाएगा। प्रीसिस्ट जो है आगे यूनिन्यूक्लिएटेड के अंदर, यूनिन्यूक्लिएटेड बायोन्यूक्लिएटेड के अंदर और बायोन्यूक्लिएटेड जो है वो क्वाड्री न्यूक्लिएटेड के अंदर वापस चेंज हो जाएगा, वापस कन्वर्ट हो जाएगा। ये इसकी लाइफ साइकिल है हिस्टोलाइटिका, ठीक है, हिस्टोलाइटिका की। अब हम इसकी डिजीज़ के बारे में जानते हैं कि हिस्टोलाइटिका जो है वो कौन कौन सी डिजीज़ कॉज करता है। तो हिस्टोलाइटिका जो है कॉमनली दो डिजीज़ कॉज करता है। सबसे पहला है अमोइबिक डिसेंट्री, जिसको इंटेस्टाइनल अमोइबिसिस भी बोलते हैं। इसका इंक्यूबेशन पीरियड जो है वो एक से चार हफ्ते का होता है और इसके इसके अंदर जो पेशेंट के अंदर जो है वो अल्सरेटिव लेजन और प्रोफ्यूज ब्लडी डायरिया, यानी कि अल्सरेटिव लेजन होगा और ब्लडी डायरिया होगा पेशेंट के अंदर देखा जाएगा इस बीमारी के दौरान। और दूसरी बीमारी इसके अंदर एक्स्ट्रा इंटेस्टाइनल अमोबिसिस या फिर अमोइबिक लिवर एब्सिस या फिर हेपेटाइटिस अमोबिसिस, यानी इसका तीन नाम है, ठीक है। तो इसके अंदर क्या होगा कि जो जो हेपेटाइटिस अमोबिसिस है वो लीवर के कई पार्ट में होता है, ठीक है, बट मेनली जो है वो जनरली जो है वो राइट लोब के अंदर होता है, यानी लीवर के राइट लोब के अंदर ज़्यादातर देखा गया है, ठीक है। और इसके अंदर क्या होता है कि लीवर के अंदर जो है वो पस बढ़ जाती है, जो कि रेड ब्राउन कलर की सॉस लाइक अपीयरेंस देती है, यानी रेड ब्राउन कलर का होगा, थोड़ी डार्क रेड कलर की होगी, मेरून कलर की, जो कि सॉस लाइक अपीयरेंस देगी। आपने तो सॉस देखा ही होगा कैसा कंसंट्रेशन उसकी ज़्यादा होती है, वैसे इसकी पस होती है। नेक्स्ट है, इसके साथ में अदर ऑर्गन भी इन्वॉल्व होते हैं, डैमेज होते हैं, जैसे कि लंग्स भी डैमेज हो सकते हैं, ब्रेन भी डैमेज हो सकते हैं, स्प्लीन भी डैमेज हो सकते हैं और स्किन भी डैमेज हो सकती है, ठीक है। नेक्स्ट हम इसके ई हिस्टोलाइटिका के लेबोरेटरी डायग्नोसिस के बारे में जानेंगे। तो सबसे पहले इसके अंदर डिजीज़ थी इंटेस्टाइनल अमोबिसिस। इसके अंदर हम स्पेसिमन लेते हैं स्टूल और कॉलोनिक स्प्रे फ्रॉम अल्सर, यानी कि एक तो स्टूल स्पेसिमन के तौर पर ले सकते हैं और दूसरा जो है वो अल्सर का हम कॉलोनिक स्क्रैप लेंगे, ठीक है। और इसके अंदर जो है वो स्टूल एग्जामिनेशन करते हैं, इस डिजीज़ के अंदर स्टूल एग्जामिनेशन करते हैं, ब्लड एग्जामिनेशन करते हैं, सीरोलॉजिकल टेस्ट लगाते हैं और मोलिकुलर डायग्नोसिस करते हैं, जैसे कि प्रोब डीएनए, ठीक है। और नेक्स्ट डिजीज़ के अंदर हेपेटाइटिस एमोबेसिस, जिसके अंदर स्पेसिमेन लेते हैं पज, यानी कि जो हेपेटिक हेपेटिक एब्सेसिस जो है उसका लीवर का पज लेंगे, ठीक है, और उसकी माइक्रोस्कोपी करेंगे, लीवर बायोप्सी करेंगे, ब्लड एग्जामिनेशन करेंगे, स्टूल एग्जामिनेशन करेंगे, सीरोलॉजिकल टेस्ट लगाएंगे और इसके अंदर रेडियोलॉजिकल एग्जामिनेशन भी करते हैं। धन्यवाद।